क्या होगा अगर कोई इंसान कई दिन या फिर हपते तक ना सोये? क्या कोई इंसान बिना निंद के सर्वाइब कर सकते है? ये जब आप काफी इंट्रेस्टिंग है और इसे जानने के लिए इस वीडियो को पुड़ा जरूर देखे क्या आपको पता है इंसान अपनी आधा ज इंदेगी सोने में ही बिता देता है इतना ही नहीं हमारे मानसिक संतुलन को बनाय रखने के लिए और सरीर को बिमारियों से बचाने के लिए गहरी निंद हर एक इंसन की बिसिक जरूरत में से एक है लेकिन साल 1965 में रैंडी गाडनर जिसकी उमर सिर्फ 17 साल थी उसने तो 264 घंटे यानि की गैरा दिन बिना निंद के सर्वाइब करके एक रिकॉर्ड बनाया था लेकिन के वाकई में हम बिना निंद के इससे वी जैदा दिन तक सर्वाइब कर सकते हैं ये इतना आसान नहीं है कुछी घंटों में निंद की जरूरत खाने की इच्चे से भी प्रबल हो जाती है तो आईए हम आपको बताते हैं बिना नींद के आपका सरीर में कहका बदलाब आते है 18 से 19 घंटे बीतने की बाद आपका सरीर का एनरजी कम होना सुरू हो जाएगी 24 घंटे बीतते ही आप अचानक से खुसी मैसूस करने लगोगी सिली सा जोग भी आपको पागोलों की तरह हसा देगा और दुनिया को देखने का आपका नजरिया बिलकुल बदल जाएगा इतना ही नहीं एनरजी लेविल भी काफी बढ़ जाएगा इसका कारान है हमारे दिमाग का मिसूलिम्मीक हिस्सा जो की 24 घंटे की बिना निन्द से एक्टिव हो जाता है और आपके दिमाग में भाडी मात्रा में डोपेमिन केमिकल निकलने लगते है जो की आपको जगाए रखने के लिए काफी जएदा मत्रा में रिलीज होगा इस सिच्वेशन में आप काफी मोटिवेशनल भी फिल करोगे तो क्या बिना निन के इनसान वाकी में अच्छा फिल करने लगता है तो इसका जवाब है ना दूसरे ही दिन आपकी हालात खरब होती जाएगी आपके अजीब बिएवियाल लोगों को सौक कर देगा इस हालात में आपका ड्राइविंग करना लगवाग इंपोसिवेल है और अगर फिर भी आपने कोसिस की तो एक्सिडेंट होना लगवाग कन्फरम है धिरे धिरे आपके दिमाग का फ्रॉंटल लोब नाम का हिस्सा बंद हो जाएगा जिससे आप बिना सोचे ही डिसन लेना सुरू कर दोगे इनारजी लेविल भी हाथ से ज़्यादा कम हो जाएगा सरीर की इम्यूनिटी सिस्टेम जो की कई बिमाडियों से हमारी रक्सा करते है ओ भी काम करना बंद कर देगा जिससे बिमाडियों का खत्रा बढ़ जाता है बोलते बग तब स्टेमर करने लगोगे और किसी चीज़ पर दो सेगेंड भी फोकस या फिर कंसंटेर नहीं कर पाओगे मान लीजिए दो दिन अपने जैसे दैसे करके गुजर भी लिया लेकिन तिन दिन खतम होते ही आपको ये दुनिया एक वीडियो फ्लिम जैसे लगने लगेगा और आप जाकते हुए सपने देखना सुरू कर दोगे सपने भी अच्छे नींद के लिए काफी जरूरी है और इतने दिन तक ना सोनी की वज़ा से आप खुली आख से सपने दिखने लगोगे चार दिन बाद हालात इतने बिगड़ जाएंगे कि मुझ से सब निकनने में भी एक से दो सेगन का वक्त लगेगा और ये दुनिया आपको स्लो मुशन में दिखाई देगा पाच्वे दिन आप अपने रियक्ट करने की कैपसिटी भी खो बैठोगे अगर कोई आपको मरते भी है तब ओ भी आप पास सेगन बाद ही महसुस कर पाओगे आप में डरबनी फीलिंग डेवलप्ट होगी जिससे आपको डरबने ख्यालाना सुरू हो जाएगा छटे दिन आप याद रखने की कैपसिटी भी खो बैठोगे आपके साथ क्या हो रहा है आप क्या कर रहे हो ये कुछ भी आप याद नहीं रख पाओगे और साथवे दिन आप जीते जाकते एक स्टैचू की तरह बन जाओगे जो की ना चल सकता है ना सोच सकता है और नहीं समझ सकता है और ऐसे ही हालात और भी बिगरते जाएंगे इतने दिनों में सरीर को बैलेंस करने की सक्ती भी खतम हो चुकी होगी और एक बक्त ऐसा आएगा कि आप खुद पर काबू नहीं कर पाओगे और आपने आफी गैरे निंद में सो जाओगे और अगर ऐसा ना हुआ तो मोद भी हो सकता है जी हां रेंडी गर्डेनर भी 11 दिन के बाद आपने आफी गैरे निंद में सो गया था लेकिन ये मनना गलात होगा कि हर इंसन कम सेगाम 11 दिन तक 200 सर्भाइब कर सकते है क्योंकि साल 2014 में फुटबल वर्लकप के दोरान एक फुटबल की बहुत बड़े फैन की 48 घंटे ना सोने की वज़ा से मौध हो गया था इतना ही नहीं चुह पर भी एक ऐसे ही रिसर्च किया गया था जिसमें चुहों को कई दिनों तक सोने नहीं दिया और उन्होंने 4 हपते में ही दम तोर दिया इंसनों को भी हर दिन सिर्फ नीन नहीं वलकि प्रौपर नीन की जरूरत पढ़ती है अगर प्रौपर नीन्द ना मिले तो उस इंसन की दिमागी हलात बिगर सकती है ऐसे में अब अगर आपसे कोई पूछे कि इंसन की बिसिक जरूरते क्या है तो रोटी, कपड़े और मकान के साथ नीन के जरूरत बताना मत भूलना साइन्स के मुताबिक हिल्दी लाइफ के लिए हर इंसन को कम से कम 6-8 घंटे के नीन लेना बहुत जरूरी है और कैया आप कभी 24 घंटे से जयदा जगे हो तो आप स्काइपीडिया फेमिली के साथ अपने एक्सप्रियेंस जरूर सेयर कीजिए और ऐसे वीडियो हर अफते देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर अन कीजिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत सुक्रिया